साथियों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप जहां भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज हम सबसे खतरनाक सब्जेक्ट पर हमेशा की तरह कम वक्त और कम लफ्ज़ों में बहुत कुछ जानने की कोशिश करेंगे। आज का सब्जेक्ट होगा कम्युनल सेक्युलर पार्टियां, उनके दलाल और भारतीय मुसलमान। तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। आप देख रहे हैं SD24, मैं हुमैरा कुरैशी। भारतीय मुसलमान बड़े काम की चीज़ बन गया है। पूरी सियासत मुसलमानों के इर्द गिर्द ही घूमती रहती है। हर तरफ मुसलमान सालों, महीनों, हफ्तों 24 घंटे चर्चाओं में रहता है। टीवी डिबेट में कोई मुसलमान ना हो तो उस डिबेट को कुत्ता भी देखना पसंद नहीं करता। मुसलमानों के बिना लिबरलों की दाल नहीं गलती, सेक्युलरों की बिरयानी नहीं पकती है। मुसलमानों के बिना मीडिया अपने परिवार की परवरिश नहीं कर पाता। किसी को बड़ा नेता, नामवर पत्रकार, मंत्री संतरी बनना हो तो मुसलमानों के खिलाफ जहर उगल दो। सेक्युलर पार्टी से टिकट लेना हो तो मुसलमानों का समर्थन दिखाओ। कम्युनल पार्टी से टिकट लेना है तो मुसलमानों को कटुआ, भड़ुआ, मुल्ला कहो या मस्जिदों के सामने तमाशा करके दिखा दो। किसी को हराना हो तो मुसलमान, किसी को जिताना हो तब भी मुसलमान। कम्युनल मुसलमानों के नाम पर डराकर वोट लेते हैं, सत्ता में आने के बाद मुसलमानों से किनारा कर लेते हैं। और सेक्युलरों के लिए तो मुसलमान बंधुआ वोटर है। जैसे ही चुनाव आते हैं मुसलमानों को यतीम खाने से लाया जाता है, बीजेपी से डराया जाता है, सर पे लेकर नाचा जाता है। चुनाव होते ही दोबारा मुसलमानों को यतीम खाने भेज दिया जाता है। फिर मुसलमानों पर जुल्म सेक्युलर खामोश, मुसलमानों की लिंचिंग सेक्युलर चुप, मुसलमानों के खिलाफ दंगे फसाद सेक्युलर चिड़े चुप। मुसलमान 5 साल तक चीखता, चिल्लाता, रोता, पिटता है और सेक्युलर तमाशा देखता है। लेकिन अफसोस, पिछले 75 साल से मुसलमानों ने न सेक्युलरों के बोझ को कंधों से उतारा, न सेक्युलरों ने मुसलमानों पर हो रहे जुल्म पर कभी मुंह खोला। पता नहीं भारत का मुसलमान बीजेपी हराओ का ठेका कब छोड़ेगा और सेक्युलरिज्म का बोझ कब उतारेगा।
हिंदू युवाओं को रिहा करो, रिहा करो, हिंदू युवाओं को रिहा करो, हिंदू युवाओं को रिहा करो।
2013 में जब यूपी के मुजफ्फरनगर में मुस्लिम विरोधी दंगे हो रहे थे, उस वक्त कुल मुस्लिम विधायक 64 थे, जिसमें सपा के 41 या 42 और बाकी कांग्रेस, बीएसपी, पीस पार्टी वगैरह के थे। किसी ने भी अखिलेश से सवाल नहीं किया, न किसी ने इस्तीफा दिया। उम्मत की माँ, बहन, बेटियां लुटती रहीं, चीखती रहीं, चिल्लाती रहीं। नौजवान, बूढ़े बच्चों का कत्ल होता रहा और ये सब देखते रहे। ये सिर्फ एक मिसाल है। गौर किया जाए तो पता चलता है कि जब भी मुसलमानों के खिलाफ हिंसा, अत्याचार हुआ है, सेक्युलर दल और उनके दलाल खामोश दिखाई दिए। हाल ही में हुए अकबरपुर की घटना को ही ले लीजिए।
या फिर पिछले पंद्रह दिन में तीन इमामों और कुछ मुसलमानों की मॉब लिंचिंग, आपको सारे सेक्युलर दल, मोहब्बत की दुकानें और उनके दलाल खामोश दिखाई देंगे। भारतीय मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन सेक्युलर पार्टियां और उसमें एक्टिव मुस्लिम लीडर है जो सेक्युलर पार्टियों के दलाल है, जिसे आजकल दरी गैंग के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय कानून हो या मजहब इस्लाम, दोनों में जुल्म करने वाले से बड़ा अपराधी जालिम को साथ देने वाला होता है। इसलिए हमें बीजेपी से नहीं, खामोश रहकर जालिमों को साथ देने वाले दरी गैंग से निपटना होगा, फिर सेक्युलर पार्टियों से।
ओए बड़वे, ओए, ओए उग्रवादी।
2014 के बाद से सभी सेक्युलर दलों ने मिलकर मुस्लिम पॉलिटिशियंस की कब्र खोदी है और ये काम इतनी चालाकी से किया गया है कि मुस्लिम पॉलिटिशियंस को कब्रिस्तान पहुंचने के बाद भी एहसास नहीं हो रहा है। मुस्लिम बहुल सीटों से भी मुसलमानों को उम्मीदवार नहीं बनाया गया। महाराष्ट्र में मुस्लिम मुक्त इंडिया गठबंधन रहा, बावजूद इसके मुसलमानों ने भर भर कर सेकुलरों की झोली में वोट डाले। अगर कोई ईमानदारी से इतिहास के पन्ने टटोलेगा और मुसलमानों पर हुए जुल्म का परसेंटेज निकालेगा तो बीजेपी से आठ गुना ज्यादा जालिम सेक्युलर हुकूमत को पाएगा। इसके लिए सबसे बड़ा सबूत सच्चर कमीशन की रिपोर्ट और सेकुलर सरकार में हुए सत्तासी हजार दंगे हैं। कुल मिलाकर बात यह है, कम्युनल हो या सेकुलर, मुसलमानों का कोई नहीं होता। इसलिए मुसलमानों को नीतीश कुमार या चंद्रबाबू नायडू जैसा रोल अदा करना होगा, वरना मुसलमानों की आने वाली नस्लें उनके नाम के आगे बाप दादाओं की जगह हमारे नाम लिखना भी पसंद नहीं करेगी।
धर्म की जैन धर्म की, महावीर भगवान का संदेश।
फिलहाल बकरीद के बाद से मुसलमानों को लेकर फिर एक मुद्दा चर्चा का विषय बना हुआ है। बताया जा रहा है कि बकरीद पर 27 लाख का चंदा इकट्ठा करके 124 बकरे खरीदने वाले जैन समुदाय के लोग पिछले तीन दिन से चर्चा में बने हैं। उनका मानना है कि मुसलमान अगर बकरे काटता है तो वो जीव हत्या है।
अब अल कबीर से लोगों को लगेगा ये तो मुसलमान की है, नहीं, बिल्कुल नहीं। इसके मालिक एक हिंदू हैं जिनका नाम है सतीश सबरवाल। और आपको बता दूं, बीते साल में इन्होंने 650 करोड़ रुपए का व्यवसाय किया है बीफ से। आप सोच लीजिए कि 650 करोड़ रुपए इन्होंने बीफ से कमाए हैं। इसलिए भारत देश की सरकार गौ को राष्ट्रीय पशु घोषित नहीं करती, क्योंकि भारत देश में एक आम जनता को गौ तस्करी के मामले में मार दिया जाता है और एक व्यवसायी, एक बड़े लेवल का उद्योगपति इसी बीफ से।
लेकिन यही लोग तेलंगाना की सबसे बड़ी बीफ कंपनी अल कबीर को खरीद कर हर रोज हजारों जीव हत्याओं को होने से नहीं बचाएंगे, क्योंकि अल कबीर कंपनी के मालिक जैन समुदाय से आते हैं और उनका नाम सतीश सबरवाल है। अगर अल कबीर मुसलमान की होती तो ज़रूर इसे खरीद कर या जलाकर हर रोज होने वाली जीव हत्या को रोका जाता। अल कबीर कंपनी 400 एकड़ में फैली हुई है। इस कंपनी से दुनिया भर में बीफ सप्लाई होता है। जैन समुदाय ने 127 बकरे खरीद कर खूब सुर्खियां बटोरी। जैन समुदाय को एक और बड़ा कदम उठाना चाहिए। भारत के वर्ल्ड फेमस नौ कंपनियों को खरीदकर हर रोज होने वाली हजारों हत्याओं को रोका जा सकता है। सतीश सबरवाल की अल कबीर, सुनील कपूर की अरेबियन एक्सपोर्ट्स, मदन इबट की एम के आर एक्सपोर्ट्स, सुनील सूद की आलनूर एक्सपोर्ट्स, ओपी अरोड़ा की एओवी एक्सपोर्ट्स, कमल वर्मा की स्टैंडर्ड फ्रोजन फूड्स एक्सपोर्ट्स, सस्ती कुमार की पौने प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट्स, मिस्टर राजेंद्रन की अश्विनी एग्रो एक्सपोर्ट्स, राजेश स्वामी की महाराष्ट्र फूड्स प्रोसेसिंग। इसी तरह के कुल बहत्तर बूचड़खाने भारत में हैं और अकेले उत्तर प्रदेश में अड़तीस बूचड़खाने हैं, जहां जीव हत्या के नाम पर मुसलमानों की हत्याएं हुई हैं। इन बूचड़खानों से हर साल 24 लाख टन बीफ विदेश एक्सपोर्ट होता है। तो 24 बकरों की जान बचाकर कौन सा बड़ा काम कर दिया? अगर जैन समुदाय नौ कंपनियों को खरीदकर हजारों जीवों की हत्याओं को रोकेगा तो भारत जीव हत्या मुक्त देश बन जाएगा और ये खबर भारत ही नहीं सारी दुनिया में सुर्खियां बटोरेगी। लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि जब मुसलमान बकरे या भैंस को जिबह करता है, सिर्फ वही जीव हत्या मानी जाएगी। फ्रिज में मटन मिलने पर की गई इंसान की हत्या या साल में चौदह लाख जानवरों की बूचड़खानों में होने वाली हत्या नहीं मानी जाएगी, क्योंकि साल में लगभग चौवन हजार करोड़ का बीफ बेचने वाले बूचड़खानों में जीव हत्या किए बिना ही बीफ एक्सपोर्ट किया जाता होगा। ऐसा हमारा अंदाज है। वारना जीव हत्या वाले अब तक इन बूचड़खानों को बंद करवाकर ताले लगवा देते। खैर, कुल मिलाकर बात यह है कि मुसलमान आंख का कंकर बना हुआ है। मुसलमान एक मुर्गा कटेगा तो जीव हत्यारा बना दिया जाएगा, लेकिन 24 लाख टन मटन बेचने वाला भी जीवदान देने वाला कहलाएगा। लेकिन हमें एक बात का हमेशा से अफसोस रहा कि मुसलमानों के खिलाफ सांप्रदायिक हिंसाओं ने देश को काफ़ी नुकसान पहुंचाया और जैसे जैसे वक्त बीतता जा रहा है, मुसलमानों के खिलाफ हिंसाएं बढ़ती जा रही हैं और हमारे मुल्क भारत की छवि खराब हो रही है। बहुसंख्यक समुदाय जितना जल्दी इस बात को समझेगा बेहतर होगा, वरना हम दुनिया से सौ साल पीछे रेंगने लगेंगे। S D twenty four news को फाइनेंशियल सपोर्ट करने के लिए उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने छोटे बड़े अमाउंट से सपोर्ट किया और हमेशा करते रहते हैं। आपका सपोर्ट, आपके कमेंट्स, आपकी मोहब्बत हमारे हौसले बुलंद करते हैं। साथियों, हमारे दूसरे चैनल को इसलिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि फ़िलिस्तीन पर बोलने वाले कई चैनल्स को ब्लॉक किया जा चुका है। लिंक कमेंट, डिस्क्रिप्शन और व्हाट्सएप चैनल पर पोस्ट की गई है।
भारत के अंदर बेहतर बूचड़खाने हैं, कानून ने बेहतर बूचड़खाने पास किए हैं, उसमें से तीन बूचड़खाने सबसे बड़े हैं और जो सबसे बड़ा बूचड़खाना है वो दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश में से निकला हुआ नया राज्य तेलंगाना है और तेलंगाना का एक मेडक जिला है, उसमें साढ़े चार सौ एकड़ जमीन के अंदर पशु कटते हैं रोजाना। साढ़े चार सौ एकड़ आप नहीं समझेंगे, सीकर की नौ सौ छियासी भूमि तेलंगाना की साढ़े चार सौ एकड़ होती है। और उसके मालिक कौन है? उसके मालिक है सतीश सब्रवाल। और नाम क्या है उस बूचड़खाने का? अल कबीर। ये बात दोनों कहां से सीख के आया भाई तू? तेने उसका नाम शिवजी क्यों नहीं रखा? क्या बात हुई?
तो ये थी आज की छोटी सी अपडेट। मिलते हैं अगली ज़बरदस्त अपडेट और इन्फॉर्मेटिव knowledgeable जानकारी के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।